Hello everyone, welcome to our YouTube channel जिसका नाम है Parikshita Academy. और आज हम फिर से आधुनिक भारत के में जो शिक्षा है या आधुनिक भारत में शिक्षा का विकास भाग 2 लेकर आए हैं। इस वाले वीडियो में हम क्राउन के अधीन जो शिक्षा का विकास हुआ है उसके बारे में चर्चा करेंगे। इसके पहले हमने जो हमारा पहला वीडियो डाला है वो हमने डाला है क्राउन के पहले, अर्थात जो ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में शासन कर रही थी तो उसके अंतर्गत कितने शिक्षा के या उस समय कितने शिक्षा के विकास के लिए जो है कदम उठाए गए। आज हम बात करेंगे 1858 के बाद जो है क्राउन के अधीन शिक्षा के विकास के बारे में। और इस सीरीज़ का हमारा एक तीसरा वीडियो भी आएगा जो भारत की आज़ादी के बाद क्रमिक जो भी शिक्षा के विकास या क्रम आए हैं उनके बारे में हम बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों हम आपसे कहना चाहेंगे कि अगर आप भी हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर ज़रूर करें। तो बिना टाइम वेस्ट करें हम बात करते हैं क्राउन के अधीन शिक्षा के विकास के बारे में। आ, तो हम सबसे पहले तो ये जानते हैं कि आज हम हमारी इस वीडियो में क्या पढ़ेंगे। तो हम हंटर शिक्षा आयोग पढ़ेंगे जो अठारह सौ बयासी से तिरासी में आया था। इसके बाद हम भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम जो 1904 में आया था उसके बारे में बात करेंगे। आ, शिक्षा नीति पर सरकारी जो प्रस्ताव 1913 में पास किया गया था हम उसके ऊपर बात करेंगे। उसके बाद सैडलर विश्वविद्यालय आयोग देखेंगे जो 1917-19 में आया था। उसके बाद जो है द्वैत शासन के अधीन शिक्षा में भी कुछ बदलाव किए गए थे, आ, हमने यहाँ पर मेंशन नहीं करा है, हम इसके भी आगे बात करेंगे। फिर हार्टोग समिति उन्नीस सौ उनतीस में गठित की गई थी, शिक्षा की सार्जेंट योजना 1944 में और वर्धा योजना 1947 में। तो आपको इसके नाम और आ, इसके जो ईयर है वो याद रखने, अगर आप पूरा वीडियो नहीं याद रख सकते तो आपको ये वाला पेज याद रखना ही चाहिए, इससे भी आपको बहुत हद तक जो है एग्जाम्स में हेल्प मिलेगी। तो हम इस टॉपिक को सबसे पहले जानते हैं कि ये क्यों आवश्यक है, क्यों इम्पोर्टेंट है। तो ये UPSC, स्टेट पीएससी या किसी भी एग्ज़ाम में जनरल इसके बारे में पूछा जा सकता है, क्योंकि हम खुद शिक्षा के बारे में शिक्षित हो रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो हमें इसके बारे में सब कुछ जानकारी होनी चाहिए। तो आइए हम बात करते हैं हंटर के शिक्षा आयोग की, जो कि अठारह सौ बयासी और तिरासी में आया था। तो हमें पता है इसके पहले शिक्षा में क्या क्रमिक जो है ईस्ट इंडिया में विकास हुए थे। तो हमने देखा था कि सत्रह सौ इक्यासी में जो है वॉरेन हेस्टिंग्स ने कलकत्ता में मदरसे की स्थापना करी थी। फिर सत्रह सौ इक्यानवे में जोनाथन डंकन ने संस्कृत कॉलेज की स्थापना करी थी। इसके बाद सत्रह सौ चौरासी में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की गई थी। और इस प्रकार से जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ वो थी कि जो एटीन फिफ्टी फोर में है चार्ल्स वुड का डिस्पेच आया था शिक्षा को लेकर, जिसे कि भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। तो हंटर शिक्षा आयोग में क्या इंपॉर्टेंट है, तो 1854 में जो चार्ल्स वुड का डिस्पेच आया था उसने कई सारी सिफारिशें की थी और वो जो है इम्प्लीमेंट लागू किया था भारतीय के भारतीय ब्रिटिश भारत के परिप्रेक्ष्य में शिक्षा के लिए जो आवश्यक है। तो यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर की अध्यक्षता में एक जो है समिति गठित की गई थी, एक आयोग गठित किया गया था और इस आयोग को ये कहा गया था कि आप अठारह के बाद जो देश में शिक्षा की दिशा में जो प्रयास हुए हैं, किए गए हैं और जो उनकी प्रगति हुई है, अर्थात उनका एक वास्तविक विकास क्या हुआ, उसकी समीक्षा कीजिए और हमें और कुछ सुझाव दीजिए। और यहाँ पर आपको ये जानना ज़रूरी है कि हंटर शिक्षा आयोग जो है विश्वविद्यालय कार्यों से संबंधित नहीं था, यह केवल प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा तक ही सीमित था, अर्थात इसको प्राथमिक और माध्यमिक लेवल पर ही शिक्षा के बारे में जो है अपने सुझाव देने थे। तो हम आगे बढ़ते हैं। तो हंटर आयोग ने क्या सुझाव दिए? सबसे पहले तो उन्होंने ये कहा कि सरकार आ, को मतलब इसके पहले जो था प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया गया था। तो उन्होंने यही रिकमेंडेड किया सबसे पहले कि प्राथमिक शिक्षा के जो सुधार है विकास की ओर विशेष ध्यान दिया जाए और जो शिक्षा है वो उपयोगी विषय जो हैं उन्हीं में दी जाए और स्थानीय भाषा में दी जाए, क्योंकि भाषा से ज़्यादा फर्क पड़ रहा है, लोग इंग्लिश नहीं समझ पा रहे हैं क्योंकि मैकाले ने तो इंग्लिश अप्लाई कर दी थी। और प्राथमिक पाठशाला का नियंत्रण नौ स्थापित नगर और जिला बोर्ड को दे दिया जाए, ठीक है। और माध्यमिक शिक्षा को दो खंडों में उन्होंने विभाजित किया था, साहित्यिक और व्यवहारिक। तो साहित्यिक के अंतर्गत जो है विश्वविद्यालयीन शिक्षा को रखा गया था और व्यवहारिक के अंतर्गत जो है व्यवसायिक या व्यापारिक भविष्य निर्माण की शिक्षा के लिए मतलब बातें रखी गई थी। जैसे कि हम कह दें कि आज के समय के पंडित जिस जो रहते हैं, ज्ञाता रहते हैं, तो जो उस समय लिटरेचर का ज़्यादा कल्चर था, तो वो जो है विश्वविद्यालयीन शिक्षा अर्जित करे साहित्यिक में, और जो कि व्यवसाय करना चाहते हैं उन्हें व्यवहारिक शिक्षा जो है अर्जित करनी चाहिए। स्त्री शिक्षा को जो है प्रोत्साहन दिया, प्रोत्साहन देना चाहिए क्योंकि स्त्री शिक्षा पे कोई विशेष ध्यान हर क्षेत्र में नहीं दिया जा रहा था। हंटर आयोग की जब सिफारिशें आई, जब इसको लागू करा तो इसके तहत जो है अठारह सौ बयासी में पंजाब विश्वविद्यालय और इलाहाबाद विश्वविद्यालय अठारह सौ सत्तासी में जो है स्थापित किए गए। तो हंटर आयोग में हमें इतना ही याद रखना है कि प्राथमिक शिक्षा और माध्यमिक शिक्षा के स्तर तक की में क्या सुधार होने चाहिए उसी के लिए दिया गया था, कॉलेज या विश्वविद्यालयीन स्तर के लिए नहीं। अब जो अगला हमारा आयोग आ रहा है भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904, ये जो है विश्वविद्यालय स्तर पर सुधार के लिए दिया गया था। तो बस दोनों में आप कंपैरिजन करके पढ़ेंगे तो जल्दी समझ में आएगा।
तो ये वाला कमेटी क्या हुआ था, तो 1902 में सर थॉमस रेल, वे नहीं है, थॉमस रेले है। तो थॉमस रेले की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया गया था और विश्वविद्यालय की स्थिति का पता बता करने के लिए उनकी क्षमता या उनके जो भी सुझाव उचित होने चाहिए वो बोले गए थे। तो उन्होंने क्या करा, अधिनियम पारित किया और अपने जो सुझाव हैं निम्न सुझाव दिए। क्या सुझाव दिए कि भैया सबसे पहली बात तो यह है कि शोध, अध्ययन और शोध पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, जो भी पर्टिकुलर विषय हैं उसमें, और जो विश्वविद्यालय में जो भी मेंबर अपॉइंट होते हैं, जो टीचर अपॉइंट होते हैं, उनकी संख्या कम होनी चाहिए और उनको सरकारी नियंत्रण में लाना चाहिए, अर्थात सरकार के कंट्रोल में, यानी कि ब्रिटिश या यूरोपियों के कंट्रोल में ज़्यादा लाना चाहिए। और उच्च शिक्षा तथा विश्वविद्यालय के उत्थान के लिए पाँच लाख की राशि प्रतिवर्ष की दर से पाँच वर्षों के लिए स्वीकृत की गई और गवर्नर जनरल को विश्वविद्यालय की क्षेत्रीय सीमाएं निर्धारित करने का अधिकार दे दिया गया। इसके बाद जो है शिक्षा नीति पर सरकारी प्रस्ताव जो है 1913 में प्रस्तुत किया गया था। और ये भी क्यों प्रस्तुत किया गया था, दबाव में आया था कि जब देखा कि 1906 में जो बड़ौदा रियासत के राजा हैं उन्होंने अपनी रियासत में अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा कर दी, तो इसके लिए मांग उठने लगी। जो भारत के आ, कहे कि उदारवादी नेता थे वो मांग करने लगे कि व्यवस्था जो है पूरे ब्रिटिश भारत में होनी चाहिए। तो इसके लिए सरकार ने 1913 में एक प्रस्ताव करा कि, और उन्होंने कर्तव्य पे इसको डाल दिया कि प्रांतीय सरकार क्या करे, समाज के निर्धन एवं पिछड़े वर्गों को के लिए प्रारंभिक शिक्षा के लिए कदम उठाएँ। ये उन्हीं के ऊपर बोल दिया, फोर्सफुली या जो है फाइनेंशियली कुछ सपोर्ट इसमें नहीं किया। अगला जो इम्पोर्टेंट है सैडलर विश्वविद्यालय आयोग क्या है, तो 1917-19 में आया था, हमें इसकी ड्यूरेशन याद रखना है। और सिंपल सी बात इसमें ये कही गई थी कि जो कोलकाता यूनिवर्सिटी है उसके अध्ययन के, मतलब उसकी समस्याओं के अध्ययन के लिए इस कमेटी का गठन किया गया था, ठीक है। और किसके अध्यक्षता में किया गया था, डॉक्टर एमी सैडलर की अध्यक्षता में किया गया था, ठीक है। डॉक्टर एमी सैडलर की अध्यक्षता में किया गया था, केवल कोलकाता विश्वविद्यालय की समस्याओं के के लिए। इस आयोग ने प्राथमिक से लेकर विश्वविद्यालय स्तर तक की शिक्षा व्यवस्था का अध्ययन किया। इस आयोग की क्या सिफारिशें थी तो वो देखते हैं। तो इन्होंने कहा कि स्कूल की जो शिक्षा है वो बारह वर्ष की होनी चाहिए, पहली बात। फिर दूसरी बात कि विद्यार्थी जब उच्चतर माध्यमिक एग्जाम को पास कर लेते हैं तो जब वो विश्वविद्यालय में एडमिशन लेते हैं, विश्वविद्यालय में एडमिशन लेना मतलब कि वो जो है साहित्यिक शिक्षा अर्जित करना चाहते हैं, तो उसमें तीन वर्ष तक का डिप्लोमा या पाठ्यक्रम, तीन वर्ष तक का पाठ्यक्रम होना चाहिए, जो कि जनरली आज भी होता है कि ट्वेल्थ के बाद ग्रेजुएशन होता है, पोस्ट ग्रेजुएशन होता है। तो उस समय इस प्रकार हम इसको ग्रेजुएशन कह सकते हैं आज के समय के कंपैरिजन में। और माध्यमिक तथा उच्चतर माध्यमिक शिक्षा के प्रशासन एवं नियंत्रण के लिए प्रत्येक माध्यमिक एवं उच्चतर माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का गठन किया जाना चाहिए और जो है कठोरता से नियम का पालन करना चाहिए, कठोरता बरतनी चाहिए।
विश्वविद्यालय को एकाकी केंद्रीय आवासीय अध्ययन में स्वास्थ्यपूर्ण संस्थानों के रूप में विकसित किया जाना चाहिए, अर्थात हर प्रकार की संभव जो है उनको हेल्प माहौल ऐसा मिलना चाहिए। महिला शिक्षा जो है उपयुक्त तो होनी चाहिए, महिला शिक्षा पे यहाँ पर भी ध्यान देने की बात कही गई और सत्रह से इक्कीस तक जो है सात विश्वविद्यालय जो है इस ड्यूरेशन में स्थापित किए गए। कहाँ कहाँ पर? मैसूर, अलीगढ़, ढाका, पटना, बनारस, उस्मानिया और लखनऊ में स्थापित हुए। इसके बाद जो है द्वैत शासन के अधीन शिक्षा आई। द्वैत शासन हमें पता है 1919 में जो है मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के अंतर्गत लाया गया था। हम यहाँ पर शो नहीं किया है, आ, तो इसको सुन लीजिए। तो जो 1919 में 1919 में जो मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार आया था उसके अंतर्गत शिक्षा विभाग जो है प्रांतीय सरकारों को हस्तांतरित कर दिया गया था। सरकार ने शिक्षा संबंधी मसले पर सीधे तौर पर रुचि लेना बंद कर दी, ठीक है, तो वो आया था। फिर उसके बाद आया था हार्डोग समिति जो कि उन्नीस सौ उनतीस में आई थी और इन्होंने ये देखा कि शिक्षण संस्थानों की संख्या तो बढ़ती जा रही है, यूनिवर्सिटी तो खुल रही है, लेकिन उसमें जो शिक्षा का लेवल है वो कम हो रहा है। तो इसके लिए शिक्षा के इस विकास के संदर्भ में रिपोर्ट तैयार करने के लिए उन्नीस सौ उनतीस में जो सर फिलिप हार्डोग है उनकी अध्यक्षता में एक समिति गठित की गई। सिंपल सी बात है, नाम के अनुसार ही सारी समितियां हैं, तो आ, इसी को इसलिए इसको हार्डोग समिति बोला गया। और इस समिति में ने क्या अनुशंसा की, तो ज़्यादा हमें कुछ नहीं पढ़ना है, यही कि प्राथमिक शिक्षा की महत्ता पर बल दिया, अर्थात इसको राष्ट्रीयकृत स्तर पर लागू किया जाए। केवल समर्पित विद्यार्थियों को ही उच्चतर माध्यमिक एवं उच्च शिक्षा के विद्यालय में प्रवेश लेना चाहिए और जो सामान्य वर्ग है उनको कक्षा आठवीं के बाद जो है व्यावसायिक शिक्षा में दाखिला लेना चाहिए। अर्थात उस समय हमने एक चीज़ देखी है कि वहाँ पर साफ तौर पे कह रहे हैं यदि आपको व्यवसाय करना है तो आप व्यावसायिक शिक्षा प्राप्त करें और आपको अगर जो है साहित्यिक अप्रोच लेनी है तो आप जो है विश्वविद्यालय में प्रवेश लें। इसके बाद जो आई है शिक्षा की सार्जेंट योजना आई है जो कि 1944 में आई थी, 1944 में आई थी और को किसके अध्यक्षता में हुई थी? सिंपल सी बात है, भारत सरकार के शिक्षा सलाहकार रह चुके हैं सर जॉन सार्जेंट, इनकी अध्यक्षता में बनाई गई थी। और इन्होंने क्या रिकमेंडेड किया कि छः तीन से छः वर्ष तक के बच्चों के लिए प्रारंभिक शिक्षा होनी चाहिए, छः से ग्यारह वर्ष तक के लिए निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा होनी चाहिए। आप जानते हैं हमारे संविधान में आज निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान है। और इसमें फिर ग्यारह से सत्रह वर्ष तक के आयु के समूह के चुनिंदा बच्चों के लिए उच्च शिक्षा की व्यवस्था, उच्चतर माध्यमिक शिक्षा के बाद तीन वर्षीय स्नातक शिक्षा की व्यवस्था होनी चाहिए और उच्चतर माध्यमिक शिक्षा के दो भाग होने चाहिए। कौन कौन से? विद्याई लिए विशेष शिक्षा होनी चाहिए और तकनीकी एवं व्यावसायिक शिक्षा। जनरली जो हम भी जिस बात की कर रहे हैं कि विद्या विषयक होना चाहिए, एकेडमिक एजुकेशन होना चाहिए और एक तकनीकी एवं व्यावसायिक शिक्षा होनी चाहिए। आ, ये तो हमने सार्जेंट योजना में देखी। अब हम इसके बाद देखते हैं वर्धा योजना उन्नीस सौ सैंतीस। ये एक्चुअल में भारतीयों द्वारा ही प्रस्तावित की गई थी। ये सारी जो है ब्रिटिशर्स ने लेके आए थे। जो है हंटर आयोग, विश्वविद्यालय अधिनियम आज जितने भी थे ये ब्रिटिशर्स लेके आए थे। अब वर्धा योजना क्या है? भारतीयता से संबंधित है। जब अक्टूबर 1937 में कांग्रेस ने शिक्षा पर राष्ट्रीय सम्मेलन जो है एक वर्धा में आयोजित किया था और जाकिर हुसैन की अध्यक्षता में इन्होंने कमेटी गठित करी कि आप भी भैया शिक्षा को लेकर जो है कुछ सुझाव दीजिए, हम उसको पूरे देश में लागू करने के लिए जो है कोशिश करेंगे। तो इन्होंने कुछ प्रावधान किए। वो प्रावधान क्या थे कि पाठ्यक्रम में आहार दस्तकारी को सम्मिलित किया जाए, राष्ट्रीय शिक्षा व्यवस्था के तहत सात वर्ष निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा में दिए जाए और शिक्षा का जो लेवल है वो मातृभाषा में हो। और आज भी हमारी जो नई शिक्षा नीति लागू हुई है उसमें भी मातृभाषा पर जो है विशेष जोर दिया गया है। कक्षा दो से सात तक की शिक्षा का माध्यम हिंदी होना चाहिए, क्योंकि जो दूसरी भाषा है सीखने में कठिनाई होती है। अंग्रेजी माध्यमिक शिक्षा कक्षा आठवीं के बाद ही दी जाए। तो ये थी वर्धा योजना जो कि उन्नीस सौ सैंतीस में आई थी। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अब हम इसके बाद बात करेंगे स्वतंत्रता के बाद भारत में क्या शिक्षा में क्या ग्रोथ हुई। तो स्वतंत्रता के बाद जो है भारत में राधा कृष्णन आयोग उन्नीस सौ अड़तालीस उनपचास में गठित किया गया था। उसके बाद कोठारी आयोग गठित किया गया था, जिसके आधार पर जो है यूजीसी की स्थापना हुई थी और भी कहीं हुआ था। फिर उसके बाद क्रमिक नई शिक्षा नीति जो लागू हुई थी, फिर नई शिक्षा नीति एक, दो और आज वर्तमान में नई शिक्षा नीति तीन लागू हो चुकी हैं। तो हम ये सारी बातें जो है हमारे पार्ट थ्री में करेंगे। तो I hope आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें और हमारे जो वीडियोज़ है वो देखते रहिए। Thanks for watching.